नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब अकाउंट में बहुत बहुत स्वागत है। इसके पहले वाले वीडियो में दोस्तों हम आपसे बात किए थे, आप अपने फ़ोटो ऐप के जो वीडियो और इमेज है आप अपने आईपैड से अपने लैपटॉप में कैसे ला सकते हैं। अब दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका ये फाइल मैनेजर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाइल मैनेजर है, इसमें के जो आपके डाटा है वो अपने लैपटॉप में कैसे ले सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सिंपली आपको एक यूएसबी केबल और एक सॉफ्टवेयर चाहिए जो आपके पीसी में इंस्टॉल होना चाहिए, जिसका नाम है iTunes करके फिर tune, T U N E S, tunes. तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे, ये iTunes करके एप्पल करके आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं गेट it from Microsoft, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे गेट पे क्लिक करेंगे। आप इसे ओपन कर लीजिए। यहाँ पे दोस्तों आपका जो iTunes है वो कंप्लीट हो चुका है डाउनलोड होके, और इंस्टॉल पे आप जब क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक लॉन्च करने के लिए आ जाएगा। जब आपका ये डाउनलोड हो जाएगा तो आप इसे सिंपली लॉन्च पे क्लिक करिए और यहाँ पे ये टर्म एंड कंडीशन है iTunes का, आप इसे एग्री कर लीजिएगा। आप इसे कैंसिल कर दीजिए, इस वाले पेज को कैंसिल कर दीजिए और ये आपका सिंपली इस तरीके से ओपन होगा। तो इस तरीके से जब ओपन होगा दोस्तों तो इसमें ये आपका आईपैड अभी कनेक्टेड नहीं है, क्योंकि यहाँ पे म्यूजिक जहाँ लिखा है उसी के बगल में एक सिंबल आ जाता है। नहीं आया तो फिर से आप अपना यूएसबी केबल जो है वो निकाल के फिर से लगा दीजिएगा और यहाँ पे ट्रस्ट पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे अपना पासवर्ड इंटर करिएगा। और यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ गया, do you want to allow this computer to access information on this iPad. तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करिएगा, कंटिन्यू। अब यहाँ पे दोस्तों ये आप देख सकते हैं आपका आईपैड जो है कनेक्टेड हो गया। अगर आपके आईपैड में अपडेट होने के लिए है तो इसमें ये पूछेगा, हमको अपडेट इस समय नहीं करना है तो हम इसे कैंसिल पे क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यूजिक के बगल में एक iPhone के मतलब छोटा सा फ़ोन का सिंबल बना है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपका आईपैड का पूरा नाम वाम सब लिख के आ जाएगा कि आईपैड सिक्स जनरेशन, इसमें कितनी कैपेसिटी है। मेरे को दोस्तों फ़ाइल शेयर करना है तो यहाँ पे देखिए ये फ़ाइल शेयर का ऑप्शन है, फ़ाइल शेयर पे जाएंगे। फ़ाइल शेयर में जैसे ये क्रोम है और गूगल नोट्स है और इन्फ्यूज है, तो इस तरीके से दोस्तों आ, यहाँ पे ये सिंबल बन के आएगा। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें से जैसे आपके ये आईपैड है, आईपैड में माई आईपैड में इतने ही फोल्डर है, क्रोम डाउनलोड इन्फ्यूज और एन एम एम टू करके। तो यहाँ पे दोस्तों जो डाउनलोड वाला फोल्डर होता है वो फाइल शेयर में नहीं दिखाता है, इन्फ्यूज और क्रोम का दिखाता है। जैसे जब आपको आईपैड से अपने लैपटॉप में भेजना है तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा कि ये तीन फोल्डर है। और इसी तरीके से जब आप अपने आईपैड में जाएंगे, आपके आईपैड सॉरी अपने लैपटॉप में जाएंगे, लैपटॉप में यहाँ पे फाइल शेयर का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पांच फोल्डर दिख रहे हैं, Chrome, format, Google notes and iMovie, Infuse. लेकिन इनमें से आपको कॉमन वाला ही सेलेक्ट करना होगा। जैसे क्रोम यहाँ पे कॉमन है, इन्फ्यूज कॉमन है, इन्फ्यूज और क्रोम आपको दोनों में दिख रहा है। तो जैसे कोई भी आपको, जैसे मान लीजिए कोई भी आपको कॉपी करना है, जैसे हम अब चलते हैं अपने आईपैड से एक बार दिखा देते हैं आपको। आईपैड के क्रोम फोल्डर में जैसे इन्फ्यूज, मान लीजिए डाउनलोड में हमको, डाउनलोड में ये इमेज है, देख सकते हैं ये इमेज है डाउनलोड में, हमको इसको मूव कराना है। तो हालांकि अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये जो डाउनलोड का नाम है, मतलब फोल्डर है, वो आपके पीसी में, यहाँ पे पीसी में डाउनलोड के नाम से नहीं दिख रहा है। तो इसको आपको पेस्ट करना होगा, मतलब मूव कराना होगा वैसे फोल्डर में जो दोनों डिवाइस में कॉमन हो। तो यहाँ पे हम जैसे इसको मूव करा देंगे, मूव करा देंगे क्रोम वाले ऐप में। तो यहाँ पे जो क्रोम है उसमें हम मूव करा देंगे, मूव। तो अब जैसे यहाँ पे देखिए ये जो इमेज था ये मैप वाला, वो आ गया क्रोम में। अब क्रोम में आने के बाद क्या करना है, आप अपने आईपैड, अपने लैपटॉप में देखिएगा क्रोम वाला जो सेक्शन है, आप एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा। यहाँ पे क्रोम में जब जाएंगे तो यहाँ पे ये देखिए ट्वेंटी सिक्स फाइव डी करके जो नाम का फोल्डर फाइल है, यही आपका वो वाली फाइल है, कहने का मतलब मैप वाली। तो आप इसे सीधे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिएगा। आप इसे ओपन करिए। इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं, आप अपने आईपैड से अपने लैपटॉप में कोई भी फाइल को इंसर्ट करा सकते हैं यूएसबी केबल के थ्रू। यहाँ पे दोस्तों आपको जैसे अगर कोई मूवी लेनी है अपने लैपटॉप से अपने आईपैड में, तो आपको क्या करना है, जैसे ये इन्फ्यूज है, इन्फ्यूज एक तरह से वीएलसी जैसा मीडिया प्लेयर होता है, वैसे इन्फ्यूज एक मीडिया प्लेयर है, आप इसी में पेस्ट कर देंगे। अब पेस्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा, कोई वीडियो आपको चाहिए, उसको जैसे यहाँ पे सेलेक्ट करके आप इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे देखिए ऊपर ये कॉपी हो रहा है, ये जब कॉपी हो जाएगा तो इसके बाद आपका ये फाइल आपके आईपैड में चला जाएगा।
अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो फाइल है सरदार उधम, ये इन्फ्यूज के फोल्डर में चला जा चुका है। हम जैसे यहाँ पे हम अपने आईपैड में चलते हैं, आईपैड में आप देखिएगा ये इन्फ्यूज में हमने डाला है, तो इन्फ्यूज में जब आपका जाएंगे तो ये सरदार उधम आ जाएगा। और इसके बाद आपको क्या करना होगा कि ये जो इन्फ्यूज का फोल्डर है, मतलब ये ऐप है, आप इस पर क्लिक करेंगे। ओके ओके, तो ये देखिए सरदार उधम जो है वो आ चुका है। आप इसे प्ले करके देख भी सकते हैं, हम यहाँ पे प्ले नहीं करने जा रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने आईपैड से अपने लैपटॉप में और लैपटॉप से अपने आईपैड में iTunes की सहायता से आप अपने फ़ाइल को शेयर कर सकते हैं। अगर कोई भी वीडियो मतलब कोई भी प्रॉब्लम है आप तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में टाइप करिए। इससे पहले दोस्तों हम आपको बताए थे कि फ़ोटोज ऐप के जो फाइल है उसको कैसे शेयर कर सकते हैं बिना इन्फ्यूज के। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।